यदि आप कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो आप यह जरूर प्लान कर रहे होंगे कि कश्मीर में पहल गाउं देखने जरूर जाएंगे यदि आप पहलły काव देखना चाहते हैं तो हम आपको इस वीडियो में पहलिकाव से जुड़ी सारी जानकारी विस्तार से देंगे परन्तु उससे पहले जरूर है कि आप कश्मीर यात्रा से जुड़ी हर छोटी से छोटी जानकर इस वीडियो से प्राप्त कर ले ताकि आपकी यात्रा में कोई परिशानी ना आए जम्मु कश्मीर की गर्मियों की राजधानी श्रीनगर देश का एक प्रमुक परेटेन स्थले यदि आप धर्ती का स्वर्ग अर्थात कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो श्रीनगर के से पहुचे ये आपकी सामने सबसे बड़ा सवाल होता है श्रीनगर तक सीधी रेल सेवा नहीं है यहां केवल सडक और वायू मार्क के जरी ही पहुचा जा सकता है जेलम नदी के किनारे बसा श्रीनगर डलजील खुपसरत गारडन और हाउस बोट के लिए प्रसिद्धे श्रीनगर में स्थित डलजील चारो ओर से मुगल गारडन से गिरी है और इसमें हाउस बोट स्थित है तता शिकारे चलते हैं ज्रीनघर दिल्ली, पंजाब, हर्याया आधि कई शेधी बस सेवा है इसके लावा, जम्मू शेहर से भी सीधी बस सेवा श्रीनघर के लिए सड़क के रास्ते अगर आप श्रीनघर जा रहे है은, तो आपको जम्मू होकर ही जाना होगा श्रिनगर दिल्ली से लगबक 859 किलोमेटर दूरे तथा दिल्ली से श्रिनगर का बस का किराया लगबक 1250 रुपे है तथा 18-19 गंटे का समय यादरा में लगता है इसी परकार जम्मू से श्रिनगर 206 किलोमेटर दूरे तथा बस का किराया 230 रुपे है बस दोरा जम्मू से श्रीनगर पहुशने में लगबग 7.5-8 गंटे का समय लगता है सड़क मार्ग से श्रीनगर जाने में हाला कि समय ज़्यादा लगता है लेकिन रास्ते में मिलने वाली प्राकरतिक खुबसूरती आपकी सारी ठकान मिटा देती है एसी अद्विती प्राकरतिक खुबसूरती का लुट्फ आप हवय यातर में नहीं उठा पाएंगे आप जम्मू तक ट्रेन से भी आ सकते हैं परन्तु जम्मू से श्रीनगर आपको बस या टेक्सी से ही जाना पड़ेगा क्योंकि श्रीनगर तक रेल सेवा नहीं है श्रीनगर बस स्टेंड पर उतरने के बाद आप आटो रिक्षा या टेक्सी से आपकी होटल या हाउस बोट तक पहुंच सकते हैं आटो रिक्षा का किराया बहुत कम होता है जो की दूरी के आधार पर लिया जाता है एरोपलेन से श्रीनगर पहुंचना थोड़ा सा महेंगा ज़रूर है लेकिन सबसे बेस्ट तरीका यही है श्रीनगर तक भारत के लगबग हर बड़े शेहर से उडान सिवा उपलब दे एरोपलेन के जरी दिल्ली से नौनस्टा फ्लाइट से श्रीनगर पहुंचने में करीब देड़ घंटा लगता है यदि आप दो से तीन महेने पहले फ्लाइट का टिकेट बुक करा लेते हैं तो दिल्ली से श्रीनगर का नौनस्टा फ्लाइट का किराया केवल पच्चिस सो से तीन हजार उपए पढ़ता है यदि आप वन या टू स्टाप फ्लाइट चुनते हैं तो किराया और भी कम हो जाएगा एरोपलेन से जाने में आपका भहुत सारा समय बचता है और रास्ते में कोई परिशानी भी नहीं होती यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो हमारा आपको सजेशन ही कि आप फ्लाइट के द्वारा ही श्रीनगर जाईए एर एशिया, इंडिगो, स्पाइस जेट, गो एर, एर इंडिया आधी, एरलाइंस, दिल्ली से श्रीनगर के लिए प्रती दिन कई उडाने संचलेद करती है श्रीनगर एरपोर्ट पर उतरने के बाद आपको अपने होटल, अतवा हाउस बोड तक जाने के लिए टेक्सी करनी पढ़ेगी क्योंकि आठो रिख्षा तता बस आपको एर पोर्ट पर नहीं मिलेगी श्रीनगर एरपोर्ट से श्रीनगर सिटी अत्वा डल जिल तक का टेक्सी का किराया 700 से 800 रुप है आप यहां किराया कम करने के लिए बारगें नहीं कर सकते क्योंकि यहां टेक्सी यूनियन है तता टेक्सी वालों की मोनोपोली है श्रीनगर की डल जिल के हाउस बोट में कुछ समय ना बिताना चाहे आप हाउस बोट को एक दिन के लिए आनलाइन बुक कर सकते हैं अत्वा श्रीनगर पहुँचने के बाद आप डल जिल पर जाकर सीधे हाउस बोट बुक कर सकते हैं Houseboat का एक दिन का किराया 700 रुपे से लेकर 2000 रुपे तक होता है। कुछ luxury houseboat का एक दिन का किराया 5000 रुपे तक भी होता है। आप अपने बजट के अनुसार हाउसबोट चुन सकते हैं। यदि आप आप आनलाइन हाउसबोट बुक करते हैं तो आपको किराया बहुत कम पड़ेगा। क्योंकि आनलाइन साइड्स बहुत भारी डिसकाउंट देती हैं। आप श्रीनेगर में पहले दिन होटल की बज़ाए हाउसबोट ही बुक करें। हाउसबोट पर आपको ब्रेकफास्ट, लंच तता डिनर की भी सुविधा मिलेगी। परंतो आप हाउसबोट पर केवल ब्रेकफास्ट का ही पेकेज ले। क्योंकि हाउसबोट का खाना ज्यादा अच्छा तता हाईजिनिक नहीं होता है। डल जिल के किनारे कई अच्छे वेज तचा नॉन वेज रिस्टोडेंट है। आप हाउसबोट की बज़ाए वहाँ लंच या डिनर करें। हाउसबोट पर चेक इन करने के बाद आप हाउसबोट पर चाय अथवा कैफी के साथ डल जिल को निहार सकते हैं। तथा houseboat पर घूम सकते हैं शाम को आप डल लेक में शिकारा राइट का आनन ले सकते हैं शिकारा छोटी नाव के समान होते हैं एक घंटे की शिकारा राइट की कॉस्ट साड़े 500 रुपे होती है यदि आप दो घंटे शिकारे पर घूमते हैं तो कॉस्ट 800 रुपे होती है यह कॉस्ट पूरे शिकारे की होती है एक शिकारे पर अधिकतम चार लोग बेट सकते हैं तथा यदि आप चार से ज़्यादा सदस हैं तो आपको दो शिकारे के राइपर लेने होंगे शिकारा आपको हाउस बोट से पिक करेंगे तथा वापस आपके हाउस बोट पर ही डॉप करेंगे इसमें कोई दोमत नहीं है कि शिकारा पर डल जिल की सेर आपको पूरे जीवन पर याद रहेगी आप house boat के लावा شिकारा राइड डल जिल के किनारे से भी ले सकते हैं सेकडों शिकारे टूरिस्ट के इंतजार में डल जिल के किनारे पर खड़े रρείते हैं शिकरा राइट के बाद आप राधा की रसोई अत्वा विशाल वेशनो भोजनाले पर डिनर कर सकते हैं यह दोनों रिस्टोरेंट वेजिटेरियन हैं खाना बहुत स्वाधिस्ट है तता रेट भी रिजनेबल हैं यह रिस्टोरेंट डल जिल में हाउस बोट की श्रंखला के पास इस्तिते रात में आप हाउस बोट से श्रिनगर की खुबसूरती निहारें उसके बाद आप हाउस बोट में रेस्ट करें इस प्रकार आपका खुबसूरत कश्मीर में पहला दिन समाप्त होता है दूसरे दिन आप सुभा हाउस बोट पर ब्रिकफास्ट करें तथा अपना सामन पेक करें तथा पहल गाउं के लिए प्रस्थान करें हाउस बोट से आप नाव के द्वारा किनारे पर आएं तथा किनारे पर सेकड़ो टेक्सी खड़ी रहती हैं उन में से एक को आप पहल गाउं जाने के लिए बुक करें श्रीनगर से पहल गाउं की दूरी लगभग 152 किलोमेटर है तथा टेक्सी का किराया पच्ची सो रूपए है टेक्सी वाला आपको रास्ते में कई खुबसूरत साइट्स जैसे की अवंतिपूर रुइन्स दिखाता हुआ ले जाएगा अवंतिपूर रुइन्स ग्यारो सो साल पुराना राजा अवंति वर्मन द्वारा निर्मीद भगवान विश्नु का मंदिर है हलाकि यह मंदिर टूट फूट गया है परन्तु फिर भी देखने लायक है पहलगाओं पहुँचने में आपको पांच घंडे का समय लगेगा इसलिए आप रास्ते में किसी अच्छे धाबे पर लंच कर लें आपकी टेक्सी का ड्राइवर आपको इस मामले में गाइड कर देगा यदि आप श्रिनेगर से 10 बजे सुबह पहलगाओं के लिए निकलते हैं तो आप रुकते रुकते तता सुन्दरता का आनद लेते हुए भी जाएंगे तो भी आप 3-3.30 बजे तक आराम से पहलगाओं पहुँच जाएंगे यदि आपने पहले से होटल बुक कर रखा है तो आप महाँ जाएं यदि आपने आनलाइन होटल बुक नहीं किया है तो टेक्सी वाले की मदद से अपने बजट के हिसाब से 800 रुपे से 2000 रुपे पर डे का होटल बुक कर सकते हैं इसके बाद आप पेमेंट देकर टेक्सी वाले को छोड़ दें तता होटल में चेक इन करें शाम की चाई या कफी आप होटल के बाहर लान में बरफिले पहाडों को देखते होए पीए यदि आपका मन करें तो आप होटल से बाहर वेली में टहलाएं इसके बाद रात का खाना आप होटल में ही खाएं तता रात में आराम करें इस प्रकार आपका मेजिस्टिक कश्मीर में दूसरा दिन समप्त होता है तीसरे दिन सुबह पहल गाओं में अपने होटल में ब्रेकवास्ट करने के बाद आप होटल से ही चंदनवारी, बेतवावेली तथा अरुवेली लिए टेक्सी बुक कर सकते हैं इन तीनों स्पोर्ट्स को घुमाने का टेक्सी का किराया 1500 रुपे से 800 रुपे की बीच है पहल गाओं से चंदनवारी केवल 15 किलमेटर दूर है चंदनवारी एक बहुती खुबसरत स्पोर्ट है जहां से उंचे पहाड, जूमते पेड और रंग बिरंगे फूल दिखते हैं यदि आप यहां अप्रिल से अक्टूबर के महिने में आते हैं तो आपको वास्तों में लगेगा कि आप जन्नत में आ गए हैं आप यहीं स्थित किसी ढाबे पर लंच करें इसके बाद आप पेताब वेली जाएं 1983 में एक बॉलिवूड रॉमांटिक फिल्म आई थी जिसमें सनी देवल और अमरिता सिंग एक साथ नजराये थे उस फिल्म की शूटिंग इसी घाटी में हुई थी इस फिल्म के नाम पर ही इस घाटी का नाम बेताब वेली रखा गया है नर्म घास के मेदान और हसीन पहाड़ियों से घिरी यह घाटी पहलगाओ और चंदनवाडी के भी चिस्तिते जहां से एक मार्ग अमरनात मंदिर को भी जाता है या एक खुबसुरत और बहद आकर्शक घाटी जो हरे भरे घास के मेदान और बरफिली चोटियों से घिरी हुई है चंदनवाडी से लोटते समय आप बेताब वेली में घुमें बेताब वेली के बाद आप आरू वेली जाईएगा आरू वेली एक महतपूर्ण परेटक स्थले इस वेली के बीचो बीच एक नदी है जिसके किनारे आरू गाउं बसा हुआ है यहां आप हर्स राइडिंग ट्रेकिंग आदी कर सकते हैं इस वेली में आकर आपको स्वीड़र लेंड जैसा अनुबह होगा तथा आपका मन इस वेली से वापस जाने का ही नहीं होगा आपका मन करेगा कि आप इसी गाउं में बस जाएं आरू वेली में आपको चाई नैश्थी की दुकाने भी मिल जाएंगी आरू वेली के बाद आप पहल गाउं घूमते हुए अपनी होटल में आ जाएं तथा रात का डिनर अपनी होटल में ही करें चोथे दिन आप होटल में ब्रेकफास्ट करके गुलमर्ग के लिए निकलें पहलगाओं से गुलमर्ग की दूरी 140 किलोमेटर है तता पहलगाओं से गुलमर्ग पहुचने में 4 से 4.5 घंटे का समय लगता है आपको आपकी होटल से ही गुलमर्ग के लिए टेक्सी मिल जाएगी होटल वाले ततकाल टेक्सी पुला देते हैं टेक्सी का किराया 2500 से 3000 रुपे के बीच होता है आप बारगेन करके टेक्सी का किराया कम भी करा सकते हैं यदि आप सुबह 10 बजे भी पहलगाओं से गुलमर्ग के लिए निकलते हैं तो आप धाई बजे तक गुलमर्ग पहुच जाएंगे आप चाहें तो रास्ते में लंच भी कर सकते हैं या आप गुलमर्ग पहुँचकर अपनी होटल में लंच कर सकते हैं यदि आपने गुलमर्ग के लिए आनलाइन होटल बुक की है तो वह आपको बहुत सस्ति पड़ीगी परन्तु गुलमर्ग पहुँचकर यदि आप होटल सर्च करते हैं होटल वाले बहुत ज़्यादा रेड बताएंगे जो 3000 से 4000 रुपे तक भी हो सकता है जबकि आनलाइन बुक करने पर उसी होटल में आपको 1500 रुपे में रूम मिल जाएगा पूरे कश्मीर में सबसे ज़्यादा महेंगे होटल गुलमर्ग में ही है इसलिए यहां के होटल आनलाइन ही बुक करें अनित्था यह होटल वाले आपको लूट लेंगे गुलमर्ग में होटल में चेक इन करने के बाद आप होटल के बाहर प्रकर्ति की गोद में चाई नाश्ते का आनन लें तदा कुछ देर होटल के बाहर पेदल ही गुलमर्ग घुमाएं रात में होटल में डिनर करके सो जाएं इस प्रकार आपका कश्मीर में चोथा दिन समापत होता है अगले दिन अर्थात पांचवे दिन आप अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद केबल कार राइड के लिए जाएं जिसे कश्मीर में गंडोला राइड केते हैं आप पोनी अर्थात गोड़े पर बेटकर गंडोला राइड के टिकेट काउंटर अर्थात स्टार्टिंग पाइंट तक भी जा सकते हैं गंडोल राइट के दो फेज होते हैं पहला फेज गुलमर्ग से कुंगदूर का होता है इसका किराया 740 रुपए है सेकेंड फेज कुंगदूर से अपरवात तक का होता है इसके किराया 950 रुपए होता है यहां किराया आने तथा जाने दोनों और का मिला कर होता है यहां कुल 100 केबल कार हैं एक केबल कार 6 लोगों को ले जाती है केबल कार पहले फेज में अर्थात कुंगदूर तक 2600 मिटर की उंचाई तक ले जाती है इसमें 9 मिनट का समय लगता है यदि आप सेकंड फेज अर्थात अपरवाद तक जाना चाहते हैं तो केबल कार आपको 3747 मिटर तक उपर ले जाती है यहां पहुँचने में लगभग 12 मिनट लगते हैं गंडोला राइट से फेज वन या फेज टू पर उतर कर स्नो एक्टिविटीज को इंजॉई किया जा सकता है अब परिटो के मन में यह सवाल उठता है कि फेज वन पर जाएं या फेज टू पर यदि आप अपरेल मई तथा जून में गुलमर्ग आते हैं तो ही आपको फेज टू तक जाना चाहिए क्योंकि इन तीन महिनों में फेज टू पर ही बर्फ मिलती है तता महीं पर स्नो एक्टिविटीज जैसे स्किंग, स्नो बाइकिंग आदी होती है इन तीन महिनों में फेज वन पर बर्फ नहीं मिलती है अन्य सभी महिनों में फेज वन तक ही जाना चाहिए क्योंकि सारी स्नो एक्टिविटीज फेज वन पर ही होती है फेस्ट उपर नहीं कुंगदूर अथवा अपरवात में स्नो एक्टिविटीज करने के बाद आप गंडोला से वापस गुलमर्ग आ जाएं रात का खना आप अपनी होटल में ही खाएं तथा आराम करें क्योंकि आप स्नो एक्टिविटीज के बाद बहुत जादा ठक जाएंगे एक महतमन बाद गुलमर्ग अपनी स्नो एक्टिविटीज के लिए देश भर में फेमस है यदि आप अपरेल मई तथा जून में कश्मीर घुमने का प्लान बना रहे हैं तो आपको स्नो केवल गुलमर्ग में ही मिलेगा तथा वह भी कुंगदूर अत्वा अपरवाथ में अन्य जगह पर बर्फ भाड़ों पर रहती है जहां जाना संबव नहीं है केवल गुलमर्ग में ही आप गर्मियों में बर्फ को हाथ से चू सकते हैं च्छटे दिन आप गुलमर्ग से श्रीनगर के लिए प्रस्थान करें गुलमर्ग में आप होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद होटल से ही टेक्सी बुक करें गुलमर्ग से श्रीनगर की दूरी केवल पचास किलोमेटर है तता टेक्सी का किराया 1.500 से 1.800 रुपे के बीच है तता गुलमर्ग से श्रीनगर पहुँचने में 1.5-2 घंटे क समय लगता है श्रीनगर पहुचकर आप होटल बुक करें यदि आपने ऑनलाइन होटल बुक कर रखिये तो आपका होटल बुकिंग का समय बचेगा श्रीनगर में होटल दो दिन के लिए बुक करें होटल में चेक इन करने के बाद आप टेक्सी बुक कर सकते हैं या आटो रिक्षा से श्रीनगर लोकल साइट सीन कर सकते हैं यदि टूलिप गार्डन खुला हो तो उसे अवश्च देखने जाएगा यहां गार्डन अप्रेल में केवल 20-25 दिन के लिए ही खुला रहता है क्योंकि टूलिप फ्लावर साल में केवल 20-25 दिन ही खिलते हैं इसके बाद आप श्रीनगर में चश्मेशाही, निशानदबाग तता शालिमार बाग घुम सकते हैं इसके बाद आप श्रीनगर में डल लेके किनारे स्थित किसी अच्छे रिस्टोरेंट में लंच कर सकते हैं लंच के बाद आप शंकराचाय टेमपल देकने जाएं लोटते समय आप श्रीनगर का हार्ट कहलने वाला लाल चोग देखें तथा यदि आप शॉपिंग करना चाहें तो लाल चोक पर आप यह कर सकते हैं इस चोक पर कभी कभी शुकरवार के दिन पत्थर बाजी भी हो जाती है यदि ऐसी स्थिती हो तो आप लाल चोक को देखना इस्तागित भी कर सकते हैं बाकी पूरा कश्मीर परिटकों के लिए पूरी तरह सुरक्षित है इसके बाद आप डिनर करके रात में अपने होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात साथवे दिन आप जल्दी ब्रिकफास्ट कर लें तथा टेक्सी बुक करके सोनमर्ग के लिए निकलें सोनमर्ग श्रीनगर से 81 किलोमेटर दूर है तता सोनमर्ग पहुँचने में 3 घंटे का समय लगता है श्रीनगर से सोनमर्ग जाने तता वापस आने का टेक्सी का अधिक्तम किराया 25 रुपे होता है सोनमर्ग के लिए आप सुबह 8 बजे तक निकल जाए ताकि आप सोनमर्ग 11 बजे तक पहुच जाए सोनमर्ग को मिडोज ओफ गोल्ड अर्था सोने की घास वाली जगए कहते हैं सोनमर्ग में आप पोनी राइट का आनन उठाएं सोनमर्ग में ही आप लंच करें सोनमर्ग में घूमने के लिए 5-6 गंटे का समय काफी होता है आप सोनमर्ग से वापस श्रिनगर के लिए शाम को 4 बजे निकल जाएं ताकि आप अंधरा होने से पहले श्रिनगर वापस आ जाएं सोनमर्ग से श्रिनगर का रास्ता रात में बहुत ज़्यादा सेफ नहीं है यदि आप ज़्यादा घूमना चाहते हैं तो सुबह श्रिनगर के होटल से और जलती सोनमर्ग के लिए निकले सोनमर्ग से वापस आने के बाद रात का खाना आप श्रिनगर में अपनी होटल में खाएए अत्वा आप डल लेक के किनारे इस्तित रिस्टोरेंट में भोजन करें रात में अपनी होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात आठवे दिन सुबह का ब्रेकफास्ट करके आप होटल से चेक आउट करें तता टेक्सी के द्वारा एरपोर्ट अथवा रिक्षा के द्वारा श्रिनगर बस स्टेंड पर आ जाएं होटल से एरपोर्ट वापस जाने का टेक्सी का किराया 700 रुपए होता है यदि आप फ्लाइट से दिल्ली या कहीं और जा रहे हैं तो एरपोर्ट पर अपने गंते विस्थान के लिए बोर्डिंग करें यदि आप बस से जा रहे हैं तो श्रिनगर से जम्मू के लिए बस का टिकेट ले ले तता वापस अपने घर की जर्नी इंजॉई करें अब हम आठ दिन की इस कश्मीर यात्रा के कुल खर्च पर बात करते हैं चार लोगों का दिल्ली से श्रिनगर तता रिटर्न श्रिनगर से दिल्ली का फ्लाइट का किराया 20,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का टेक्सी का कुल किराया 16,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का होटल तता हाउस बोट का किराया 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का भोजन का खर्च 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का साइट सीन तो एक्टिविटी का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का कश्मीर में आठ दिन का अधिक्तम कुल खर्च 12,000 रुपे इसे हम 4 से भाग देते हैं तो प्रतिवेक्ति अधिक्तम कुल खर्च 18,000 रुपे आता है इस प्रकार आप केवल 18,000 रुपे में शांदार तरीके से फ्लाइट को शामिल करते हुए कश्मीर गूम सकते हैं यदि अब फ्लाइट की जगे बस से कश्मीर आते हैं तो प्रतिवेक्ति खर्च घटकर केवल 15,000 रुपे ही होगा यदि आप आप आनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च 14,000 रुपे से घटकर केवल 9,000 रुपे ही आएगा तो अब इंसार मत कीजिए चल्दी कश्मीर गुमने का प्लान बनाईए और अधिक जानकारी के लिए हमें मेसेज करें यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उपयोगी लगी हो तो हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आये तो प्लीज हमारे चेनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तथा बेल आइकन भी दबाईएगा